अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये जो क्वेश्चन पूछा है आपने, इसमें बेसिकली सवाल ये किया गया है कि a bag contain forty two coins, ठीक है, तो टोटल जो coins हैं वो 42 हैं, including denominations of 50 paisa, 25 paisa and 10 paisa। यानी कि बज़ाहिरी हमारे पास जो करेंसी है वो कितनी है, 50 पैसा, 25 पैसा और 10 पैसा, ठीक है। अब ये कह रहे हैं कि 25 पैसा जो है वो कॉइन है, ठीक है, वो थ्री टाइम्स है 50 पैसा के। यानी कि जैसे फॉर सपोज़ मैं कह लूँ कि हाशिर के पास जो है वो थ्री लेस के पैकेट हैं, ठीक है, और जो फिल्ज़ा है उसके पास three times more as quantity as Hashir has, ठीक है ना। तो यानी कि हाशिर के पास अगर थ्री लेस के पैकेट हैं तो फिल्ज़ा के पास कितनी हो गई, अगर जैसे थ्री टाइम्स हाशिर के, तो फिल्ज़ा के पास हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन पैकेट हो जाएंगे। इसको इस तरह से टाइम्स करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट इस बात को समझते हुए आगे चलते हैं कि three times that of fifty paisa, सही है। तो हमें ये कंडीशन लगानी होगी। And the total number is rupees nine point three zero, यानी कि जो करेंसी का टोटल है ना, सम हमारे पास टोटल, यानी कि आपकी मम्मा ने आपको पैसे दिए थे फॉर सपोज टेन रुपी कितने दिए थे, यहाँ थ्री थ्री ये है और नाइन यहाँ है, तो फॉर सपोज़ आपको दिए हैं twenty five, twenty पैसे रुपीज़, ट्वेंटी रुपीज़ दिए हैं और इसमें से हाशिर के तीन पैकेट हैं, ठीक है, आपके थ्री टाइम्स ज़्यादा हैं फिल्ज़ा के, ठीक है। और फॉर सपोज़ जो आपकी सेकंड बहन है उनके पास है, आ, उनके उनको कुछ नहीं, अभी कुछ नहीं पता उनका, तो उसको हम वाई लेट कर लेते हैं, ठीक है। तो इसमें ये बात कही गई है, ठीक है। तो अब ट्वेंटी रुपीज़ हैं टोटल, तो ट्वेंटी में से हम नाइन माइनस कर देंगे और थ्री माइनस कर देंगे जैसे, तो क्या बच जाएगा। फॉर सपोज इसको मैं लेट कर लेती हूँ, एक्स लेट कर लेती हूँ हाशिर वाले को, ठीक है ना। तो हाशिर वाले को अगर मैंने एक्स लेट किया तो और आपकी क्वांटिटी है थ्री एक्स, तो कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। तो ट्वेंटी में से अगर मैं फोर एक्स निकाल दूँ तो जो बाकी क्वांटिटी है वो मुझे इसका पता बता देगी, ठीक है ना। तो इसी तरह से इसको कर रहे हैं हम, ठीक है। जब इसको एप्लीकेशन करेंगे तो आपको और क्लियर समझ में आ जाएगा। तो ये टोटल रुपीज़ कितना है, नाइन पॉइंट थ्री ज़ीरो, ठीक है। अब आपको पता करना है कि टेन पैसा की जो कॉइन है ना, उनका नंबर पता करना है कि वो कितने हैं, ठीक है। यानी कि बीस रुपये आपकी मम्मा ने दिए थे, हाशिर का मैंने मान लिया एक्स है, आपका जो है वो three times more than Hashir है, ठीक है। तो हम दोनों, इन दोनों का आप प्लस कर लिया और तीसरी जो सिस्टर है ना उसका जो है इस टोटल में से हमने माइनस कर दिया। तो ये इक्वेशन इस तरह से हमें थोड़ी बहुत पता लग जाएगी, ठीक है। यानी कि हाशिर थ्री आपका नाइन, नाइन और थ्री कितना हो जाएगा, ठीक है, टेन इलेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व, ठीक है ना। अब कितने बचेंगे, ट्वेंटी में से ट्वेल्व माइनस कर दो तो कितने हो जाएंगे, एट। यानी कि इसके जो पैकेट आए ना इसके पास जो है वो क्या है, एट आएंगे। तो ये इस तरह से सिचुएशन बन रही है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं हम।
अब यहाँ जैसे है एक बॉक्स है, उसके अंदर हमने टोटल कॉइन्स है हमारे पास 42, ठीक है। इस क्वेश्चन को समझते हुए चलते हैं कि 42 coins हैं, उसमें कितने 50 पैसा के कॉइन हैं, 25 पैसा के कॉइन है और 10 पैसा के कॉइन है, ठीक है। अब हमने लेट कर लिया है क्यू इसको 50 पैसा को, ठीक है, हमने इसको लेट किया है क्यू क्योंकि हमें पता है कि 25 पैसा जो है ना वो 3 टाइम्स मोर है, यानी ज़्यादा है 3 टाइम्स, 3 गुना ज़्यादा है 50 पैसा वाले से, तो क्यू इसको लेट किया था हमने। तो ये जब 3 टाइम्स मोर देन 50 पैसा है तो ये हो जाएगा थ्री क्यू। 25 पैसा की जो वर्थ है इस वक्त, जो क्वांटिटी आ रही है वो है 3 टाइम्स क्यू, ठीक है। क्यू कौन था? 50 पैसा था। अब यहाँ पे 10 पैसा जो है हमें पता नहीं है, तो 10 पैसा से हम क्या करेंगे कि टोटल में से टोटल कितने कॉइन थे, वो थे 42 coins. 42 coin में से हमने 50 पैसा के निकाल दिए, हमने 42 में से हमने 25 पैसा के भी निकाल दिए, उसकी क्वांटिटीज़ दोनों की सेम लिख ली, यानी क्यू हमने इसको ऐड किया था और हमने, अ, थ्री क्यू थ्री टाइम्स मोर थे इसलिए हमने इसको कर लिया था। अब हम जब इसको करेंगे तो ये हो जाएगा 42 minus minus you know that plus, तो ये sign of a bigger number three Q और वन फोर क्यू हो जाएगा। तो 10 पैसे की जो आई है ना इस वक्त वो, वो आई है 42 माइनस फोर क्यू, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारे पास पैसा थे, आपको पता है एक रुपये में कितने पैसा होते हैं, 100 पैसा होते हैं, ठीक है। तो हमने इसको इस तरह से कर लिया, पैसा 50 पैसा पॉइंट फाइव के इक्वल, ठीक है ना, यहाँ से, और इसको डिवाइड जब करेंगे तो पॉइंट फाइव निकलेगा। इसी तरह से 25 बना पॉइंट टू फाइव, टेन बना हमारे पास पॉइंट वन, ठीक है। अब जहाँ जहाँ इसकी इक्वेशन है ना ये वाली, इस इक्वेशन में टोटल में पुट कर देते हैं। कैसे बन रही है इक्वेशन? इक्वेशन ऐसे बन रही है कि पहले तो है क्यू, फिर है हमारे पास नेक्स्ट है हमारे पास, आ, इसको देखते हुए चल पॉइंट फाइव आ गया और यहाँ से प्लस आ गया हमारे पास कि कितना है हमारे पास 3 टाइम्स है, ठीक है, 3 टाइम्स हमारे पास ये 25 पैसा का आ जाएगा। यहाँ पे, अ, थ्री क्यू था हमारे पास, 25 पैसा की जो थी मौजूदा जो क्वांटिटी है, डिनोमिनेशन जो है थ्री पॉइंट टू फाइव का, सही है। Forty two point four Q जो हमने 10 पैसा की निकाली थी यहाँ से, जो टोटल में से हमने माइनस किया था इसको, सही है, यहाँ से ये आ गई। और इक्वल कितना है ये टोटल रुपीज़ ये जो बन रहा है coins के एडअप करने के बाद वो 9.30 बन रहा है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं पहले इक्वेशन को। अब यहाँ जो है सिचुएशन कुछ इस तरह की बनी कि इक्वेशन को जब हमने सॉल्व किया और मल्टीप्लाई किया, पहले इसको मल्टीप्लाई किया इससे, इन दोनों को 10.10 से इसको मल्टीप्लाई किया, फिर माइनस साइन के साथ इसको मल्टीप्लाई किया, 4 ये आ गया यहाँ पे। अब जब जो ऐड हो रहा था वो ऐड किया, जो नहीं हो रहा था उसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर दिया, ठीक है, यानी कि ये फ्री फ्रॉम क्यू था तो हमने इसको दूसरी तरफ शिफ्ट करा, ये माइनस में हो गया क्योंकि ये पॉजिटिव था, फिर इसको एडअप करके ये बना पॉइंट एट फाइव क्यू, ठीक है ना। अब ये मल्टीप्लाई हो रहा है अननोन से, तो is equals to five point one आया इसका डिफरेंस, ठीक है। तो यहाँ ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो दूसरी तरफ जाके ये डिवाइड हो जाएगा। जब हमने इसको डिवाइड किया तो आंसर आया हमारे पास क्यू, ठीक है। अब क्यू यहाँ पे ये आ गया, तो अब क्या होगा, थ्री टाइम्स क्यू जो आएगा वो कितना होगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय सिक्स, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर आ जाएगा थ्री सिक्स ज़ा एटीन। यहाँ पे ये कौन सा वाला था, 25 पैसा का, ठीक है, 25 पैसा जो है वो 18 coins हैं। और हमारे पास 10 पैसा वाले कितने हैं, 10 पैसा वाले हैं 42 माइनस फोर क्यू, ठीक है। तो 10 पैसा की जो है हमारे पास कुछ इस तरह की कहानी हो जाएगी, 42 माइनस फोर इंटू सिक्स, तो 42 माइनस सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, और ये आ जाएगा हमारे पास 12 में से 4 गए, 10 में से 6 7 8, और 3 में से 2 गए 1। तो ये बना हमारे पास 10 पैसा वाले कॉइन कितने बने हमारे पास, ये हैं 18 पीसेस, ठीक है। अब इसको देखते हैं आगे। तो इस तरह से इसकी कुछ कंडीशन हो गई कि ये सिक्स थ्री सिक्स एटीन हो गए, ये कॉइन जो है 10 पैसा के हमारे पास निकले टेन एटीन, और 25 पैसा 18 था, और जो फाइव 50 पैसा के थे वो 6 थे। इनका जब टोटल सम अप कर देंगे तो वो टोटल बन जाएगा 42 बन जाएगा, ठीक है ना, जो कि हमारा टोटल नंबर ऑफ़ कॉइन था। ये तो पहला मेथड हो गया फाइंड आउट करने का, ठीक है। अब एक मेथड और भी है इसको सॉल्व करने का, वो मैं आपको बता देती हूँ, जो भी आपको ईजी लगे वो फिर आप अडॉप्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड ये है कि x plus three x plus y, ये कौन सी इक्वेशन है, ये बनाई है हमने इक्वेशन आपकी क्वेश्चन से, ठीक है ना, कि x था 50 पैसा, ठीक है, 25 पैसा के कितने कॉइन थे, थ्री एक्स थे, और 10 पैसा जो था वो अलग ही था, वो नॉर्मल उसकी कोई मतलब किसी से भी कंपैरिजन नहीं था, इस वजह से हमने उसको अलग ही वेरिएबल को डिनोट किया था। तो y को लेते हुए हमने इक्वेट किया तो टोटल कॉइन थे हमारे पास 42। ये इक्वेशन आपके क्वेश्चन में से गिवन डेटा में से मैंने बनाई है, ठीक है। फिर हमने ये वर्थ ऑफ कॉइन की इक्वेशन बनाई, यानी कि कितनी वर्थ थी कॉइन्स की। तो 50 वाले एक्स थे, 25 वाले थ्री एक्स थे, और 10 वाले जो थे ना वो वाई थे। और ये 930 कहाँ से आया, ये रुपीज़ थे 9.30। आपको पता है कि एक रुपये में हमारे पास होते हैं 100 पैसा, तो जब मैंने उसको कन्वर्ट किया तो 930 पैसा मेरे पास बने, उसको मैंने इक्वेट कर लिया in the form of coins, ये जा रही है पैसा इसकी फॉर्म में, ठीक है। तो हमने इस तरह से कर लिया। वो हम करते हैं ना कि टाइम को अगर कन्वर्जन कर रहे होते हैं, या हम फिजिक्स केमिस्ट्री में देखा ही होगा आपने, जब कन्वर्जन करते हैं तो एक ही वे में लेकर आना होता है उनको, ठीक है। तो ये वर्थ ऑफ coins की फॉर्म में मैंने एक इक्वेशन से डेवलप करी है। अब इसको मैंने एडअप जब किया तो ये बना एक्स की फॉर्म में जो थे वो टोटल बन गए 125, ठीक है, और ten y as it is रहा। ये एक इक्वेशन मेरे पास जनरेट हो गई। सेकंड जो मैंने जनरेट की है इक्वेशन, वो मैंने क्वांटिटी ऑफ कॉइन की सूरत में की है। ये क्वांटिटी ऑफ कॉइन की सूरत में मैंने एक इक्वेशन जनरेट किया, यानी कि हमारे पास फोर टाइम्स एक्स कैसे आया, यहाँ से एक्स प्लस थ्री एक्स, ये वाली जो इक्वेशन है इसको कुछ इस तरह से मैं लेकर आई हूँ कि फोर एक्स यहाँ से आया और वाई एज it is और ये forty two as it is, ठीक है। तो दो इक्वेशन हमारे पास ये बन गई हैं।
ओके, तो ये दो इक्वेशन हमारे पास इस तरह से जनरेट हुई। अब ये जो सिस्टम्स है ना दोनों, इनको साइमल्टेनियसली हम जो है ना सॉल्व कर लेंगे। अब मुझे पता है कि ये फोर एक्स है, ये वाई है और ये फोर्टी टू है, ठीक है। यहाँ भी, अ, यहाँ सिंगल वाई था, ये आ गया इधर। अब यहाँ वाई कितना है, टेन है, टेन वाई और ये वाई, ठीक है। तो इन दोनों को मैं देख रही हूँ कि मैं इसको किस इक्वेशन से, किस नंबर से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास ये इक्वल आ जाएगा। मैं इस पूरी इक्वेशन को टेन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरे पास ये इक्वल आ जाएगा, वाई की वैल्यू सेम आ जाएंगी, टेन वाई बन जाएगा मेरे पास इधर। तो मैंने इसको फोर्टी टेन से जब मल्टीप्लाई किया तो फोर टेन ज़ा फोर्टी, टेन वाई ज़ा टेन वाई एंड forty two multiply by ten ज़ा फोर ट्वेंटी, ठीक है। ये इक्वेशन बन गई। अब इनको मैंने सब्ट्रैक्ट किया सिंपल, तो मुझे पता है कि लास्ट वाली इक्वेशन का साइन चेंज हो जाता है जैसे ही मैं सब्ट्रैक्शन का साइन लगाऊंगी। यहाँ पे माइनस हुआ, ये प्लस माइनस माइनस हुआ, ठीक है ना, प्लस से माइनस हो गया, ये पॉजिटिव था ये नेगेटिव हो गया, ठीक है। अब यहाँ से ये सेम चीज़ थी ये, अ, एलिमिनेट हो गई, वैनिश हो गई, ये टेन, टेन से टेन वाई ख़त्म। इधर से जब सब्ट्रैक्ट किया तो एटी फाइव बना, यहाँ से जब सब्ट्रैक्ट किया तो फाइव टेन बना, ठीक है। अब इसको यहाँ ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं आपस में तो उधर जाके डिवाइड हो जाएंगे। तो मेरे पास जो आंसर आया, ठीक है ना, वो सिक्स टाइम्स फाइव टेन आ जाता है एटी फाइव के टेबल में। तो एक्स आ गया मेरे पास सिक्स, फिर मैंने थ्री एक्स निकाला, वो मेरे पास थ्री टाइम्स सिक्स आ, क्या हो जाएगा, एटीन आ जाएगा। फिर ये जो इक्वेशन थी वाई निकालने के लिए मैंने क्या किया, एक्स की वैल्यू को, एक्स की वैल्यू को मैंने इसमें पुटअप कर दिया, तो forty two minus four six आ गया, फोर, फोर सिक्स आ ट्वेंटी फोर, तो वाई इज इक्वल्स टू मेरे पास एटीन बन गया, ठीक है। तो ये दो मेथड मैंने आपको समझा दिए हैं, जो भी आपको इजी लगे, जो भी आपको समझ में आ गया हो वो आप आराम से अडॉप्ट कर लें। कोई क्वेश्चन हो तो मुझसे पूछ लीजिए। ओके, चले, ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।